ओम शांति। चार मई। आज बाबा हमें बहुत नशा चढ़ा रहे हैं, शिक्षाएँ भी दे रहे हैं और रिहान कर रहे हैं। बाबा कह रहे हैं, तुम्हारा स्वभाव बहुत इजी होना चाहिए, जरा भी घमंड नहीं, ज्ञान युक्त बुद्धि रहे, अहंकार जरा ना आए। उदाहरण दे रहे हैं, देखो मैं इस बूढ़े तन में आता हूँ, मुझे अपना तन नहीं है, मैं पुनर्जन्म नहीं लेता, मैं तो परमधाम से आता हूँ, मुझे नया तन नहीं मिल सकता। तो इस ब्रह्मा को भी बहुत नशा रहता है, एम ऑब्जेक्ट सामने है लक्ष्मी नारायण, बस हम इस पढ़ाई से प्रिंस प्रिंसेज बनेंगे। जैसे कि बेबी जैसी स्थिति हो जाती है, बच्चे जैसी स्थिति, इजी हो जाते हैं, घमंड बिल्कुल नहीं रहता, देवान भूल जाता है, बिल्कुल बच्चे बन जाते हैं। ये ब्रह्मा बाबा का प्रैक्टिकल स्वरूप था जो बहुत उन्होंने देखा है। चेहरे पर वही संस्कार, वही एक्सप्रेशन आ जाते थे। तो बाबा हमें बार बार याद दिला रहे हैं, तुम इस पढ़ाई से प्रिंस प्रिंसेस बनते हो, गोल्डन एज के देवी देवता बनते हो। शिव बाबा कह रहे मैं नहीं बनता, ब्रह्मा बाबा बनते हैं। ब्रह्मा बाबा कह रहे मैं तो बनता हूँ, मुझे बहुत खुशी रहती है, बस ये बूढ़ा तन छोड़कर मैं जाकर प्रिंस प्रिंसेस बनूँगा, श्री कृष्ण बनूँगा, बहुत खुशी रहती है। तुम बच्चों को भी पढ़ाई पर बहुत ध्यान देना चाहिए और बहुत खुशी में रहना चाहिए। बच्चे जल्दी जल्दी खुशी को गुम कर देते हैं, तुम्हारी खुशी गुम नहीं होनी चाहिए। कितनी बड़ी पढ़ाई, कितना बड़ा स्टेटस, एग्जाम होगा और हमें ये पद मिल जाएगा। आज बाबा एक बात पर और हँसी मजाक कर रहे हैं, तुम बच्चे बेबी बुद्धि हो, बेबी से भी बेबी हो, ज्ञान तो बहुत अच्छा सुनाते हो, लेकिन याद में नहीं रहते, योग युक्त नहीं रहते। बाबा लिख देते हैं कई बच्चों को, बच्चे तुम प्रदर्शनी तो बहुत अच्छी समझाते हो, ज्ञान बहुत है, लेकिन योग में बिल्कुल नहीं रहते। बच्चे भी लिखते हैं बाबा याद भूल जाती है। तो बाबा कहा तुम तो बेबी से भी बेबी हो। तो बच्चे लिखते हैं बाबा हम बेबी हैं। बाबा लिखते हैं हाँ तुम बेबी हो, जो याद में नहीं रहते, ऐसे बाप को जो तुम्हें प्रिंस प्रिंसेस बनाता है, ऐसा बाप जो तुम्हारा बाप टीचर सदगुरु है, ऐसा बाप जिसे तुम जन्म जन्म भक्ति में याद करते आए, हे भगवान आओ बुलाते आए, तुम उस बाप को याद नहीं करते, उसे भूल जाते हो, तो तुम बेबी हो गए ना। तो याद में नहीं रहोगे तो तुम्हें नशा कैसे चढ़ेगा।
कि हम वर्ल्ड प्रिंस प्रिंसेस जाकर बनने वाले हैं। हमारी पढ़ाई कितनी महान, पढ़ाने वाला कितना महान, हमें नशा रहना चाहिए। बाबा कह रहे हैं अपने योग का चार्ट रखो, हम किस किस तरह से याद करें। दिन में फुर्सत नहीं मिलती। वैसे तो बाबा कह रहे बाबा को लिखो, बाबा को बताओ, बाबा हमारा ये ये ऐसा ऐसा काम है लौकिक, उसमें हम याद में नहीं रह सकते। बाबा कह रहे जो गवर्नमेंट सर्विस में है, थोड़ी सी फुर्सत मिले याद में रहो, याद में बैठ जाओ, याद में रहना इजी होगा। तुम्हारा बिजनेस है, बीच बीच में ग्राहक ना हो, याद में रहो। भोजन खाते हो, भोजन खाते हुए याद में रहने का अभ्यास करो। बाबा ये युक्तियां बता रहे हैं, तुम बाबा से पूछो। ब्रह्मा बाबा भी योग का पुरुषार्थ करते हैं, लेकिन इनके जिम्मे बहुत सारी बातें हैं, सिर पर मामले बहुत हैं तो भूल जाते हैं, इसलिए सवेरे उठते हैं, याद अच्छी रहती है। बाबा कह रहे नौ बजे रात को सो जाओ, दो ढाई तीन बजे उठो, याद में बैठो, वातावरण शांत होता है, एकांत होता है, प्रकृति शांत होती है, तुम्हारा योग बहुत अच्छा लगेगा। बाबा भी उठते हैं, थक जाओ, थोड़ा याद में लेट जाओ। बाबा थोड़ा रिलैक्स भी कर रहे हैं, क्योंकि बाबा का शरीर भी तो बूढ़ा था ना, थकान भी हो जाती थी, थोड़ा लेट जाते थे। तो शिव बाबा श्रीमती दे देते हैं, बच्चे थोड़ा लेट जाओ, थोड़ी नींद भी आ गई, कोई बात नहीं, फ्रेश हो जाओगे। तो बाबा इस तरह याद पर हमें बहुत जोर दे रहे हैं कि तुम याद नहीं करोगे तो पतित से पावन कैसे बनोगे, तुम्हारे विक्रम विनाश कैसे होंगे, तुम्हारी सेवा कैसे वृद्धि को प्राप्त करेगी। तुम ही तो सबको योग लगाना सिखाते हो ना, तो तुम्हारा योग भी बहुत अच्छा होना चाहिए। और फिर फिर याद दिला रहे हैं, तुम जाकर इस पढ़ाई से प्रिंस प्रिंसेज बनने वाले हो, तो तुम्हारी खुशी का पारावार नहीं रहना चाहिए। हम अपने एम ऑब्जेक्ट को सामने रखें, ये नहीं कहना चाहिए जो मिलेगा ले लेंगे, ठीक है। बाबा ये बात सुन के कभी खुश नहीं होता। बाबा उदाहरण दे रहे हैं, कोई लॉ कॉलेज में पढ़े, बैरिस्टर पढ़ाने वाले हों और कहें हम बैरिस्टर बने ना मन बने, क्या फर्क पड़ता है, तो पढ़ने क्यों गए हो? तो तुम्हारा भी यहाँ एम ऑब्जेक्ट है, नर से नारायण, नारी से लक्ष्मी बनना, प्रिंस प्रिंसेस बनना। तो तुम ये नहीं कह सकते बनेंगे या नहीं बनेंगे, कोई बात नहीं।
तुम्हें बनना ही है, ऐसी दृढ़ता, ऐसी उमंग अपने अंदर रखो। दिल शिकस्त भी क्यों होते हो? बाबा आज इस बात पर भी हमारा ध्यान खिंचा रहे हैं, तुम्हें डिसहार्टेंड भी नहीं होना है, निराश भी नहीं होना है। ठीक है, कोई गड़बड़ होती है, लोग कुछ कुछ बोलते हैं, कोई माया आती है, लेकिन तुम्हें विजयी बनना है। बाबा तुम्हारे साथ है, बहुत अच्छी पढ़ाई तुम पढ़ रहे हो, विजय तुम्हारी होगी, तुम्हारा भाग्य बहुत श्रेष्ठ है, तो तुम्हें अपार खुशी में रहना चाहिए। लास्ट बात बाबा कह रहे हैं, हम ध्यान देंगे बच्चे, जो बाप तुम्हें प्रिंस प्रिंसेज बनाता है उस बाप को तुम क्यों भूल जाते हो? हमें नहीं भूलना है। आज का वरदान है एकता और एकाग्रता के द्वारा सफलता को प्राप्त करना है, सेवाओं में भी, लौकिक में भी। एकता हम जानते हैं, हमारी जितनी भी टीम हो, परिवार के लोग हों, उसमें हमें एकता पैदा करनी है। अभिमान न हो तो एकता हो जाती है, और एकाग्रता, उसी कार्य में हम तल्लीन हो जाएं तो इन दोनों की विशेष, दोनों विशेषताओं से हमें हर कार्य में सफलता मिलेगी। एकाग्रता से ही व्यर्थ से मुक्त और निर्विकल्प स्थिति बनेगी और एकता का स्वरूप दिखाया है, सबकी उंगली लगी, पर्वत को उठा लिया, गोवर्धन पर्वत को, तो हम इससे सफलता प्राप्त करेंगे। और स्लोगन है बाप की, सर्वशक्तिमान की छत्र छाया में रहो तो माया की छाया आ नहीं सकती। तो आज हम सारा दिन अभ्यास करेंगे। मैं ग्लोब के ऊपर हूं, शिव शक्ति, और मेरे सिर के ऊपर सर्वशक्तिवान छत्र छाया है। ओम शांति।
To watch Peace of Mind channel videos on YouTube, subscribe us on youtube.com slash TV Peace of Mind. Just a click for a peaceful life.